हलो दोस्तो स्वागत है आपका मेरे इस All-in-one चैनल में दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे CSD से रलेटेड जो अभी रीसेंट अपडेट्स आए उसके बारे हम बात करेंगे जो लोग भी CSD से कुछ समान लेना चाहते हैं बेसिकली अभी जो लेटेस्ट प्राइस आया है और खासकर जो अभी समर शुरू होने वाली है उससे पहले जो बेसिकली जो प्राइस CSD वाले जो टैक करते हैं वो अभी लेटेस्ट जो है URC ने अपने वेबसाइट पर डाला है तो अगर आप CSD से कोई समान लेना चाहते हैं जो भी डिफेंस परस्नल है या जो भी CSD का समान लेने के लिजिबल है तो ये वीडियो ज़रूर देखें चलिए दोस्तों बात करते हैं क्या ये CSD से अपडेट है और अभी जो रीसेंट आइटम्स हैं जिसमें के हम बात कर रहेंगे जो अभी एसी का जो स्प्लिट एसी का लेटेस्ट पैनसोनिक मॉडल का जो डिफेंट डिफेंट जो वेट के एकॉर्डिंग जो उनका प्राइ जो ये ACO आप एक बार अपनी URC से जो आपकी कैंटीन है वहाँ पर पता करें कि वहाँ पर क्योंकि थोड़ा बहुत प्राइस डिफर करता है एक्जैक्ट प्राइस नहीं होता तो अल्टिमेटली क्या है कि रेंज पर चल जाती है ज्यादा नहीं क्योंकि अब GST अप्लिक का अपडेट आपको मिलता रहा है और साथी साथ बैल आइकन जरूर दोबाएं दोस्तों हम बात करें CSD में जो AC के जो प्राइस जो है वो भी पैनास होनी कंपनी का है तो उसमें जो है जो CSCU डेल टन का जो फॉर स्टार जो है AC है उसकी जो कॉस्ट है वो तीस हजार रुप डेल टन का ही है लेकिन फाइस स्टार है यह सारे के सारे जो प्राइस हो SPILLIT AC के जो अभी 1977 ने रिलीज किया है इसके अलावा जो अगर sky inverter जो कि AC जो है inverter इंवर्टr कमपेटिबल है यह टिर टन का ही तीन स्टार 38000 क्योंकि यह inverter compatible है, पहले जो दो 30,000 यो बतीस नहीं, यह उन्व कें लेकिन वो inverter compatible नहीं है लेकिन जो धर्ड वाला है वो 1.5 stars का है थ्री स्टार है वो inverter Allegra इन्वर्टर compatible है इसके अलावब फिर एक और है एक टन का 3,000 वाला वो 20-3000 जो अभी AC के जो prices बैना सोनिक model के निकाले गए हैं वो range जो start होती है 23,000 से होती है और maximum जो 38,000 और वो depend करता है आप कौन सो model ले रहे हैं क्या compatibility ले रहे हैं उसके ओपर depend करता है इसी के साथ साथ और भी जो AFD items हैं जैसे की washing machine है refrigerator है उनके different models की भी जो है prices जो है already जो है CSD में list किये गया चुके है क्योंकि उस model को basically आने के लिए क्योंकि CSD के एक process है कि कोई भी model अगर CSD में available होता है तो proper जो है उसकी checking होती है proper वो देखा जाता है जिससे की जो भी समान CSD में मिले वो authentic हो तो इसी लिए जो है जो already tested है वही CSD में available होते है तो अगर आप कोई latest model जो Panasonic का है या Samsung का है अगर वो आप CSD में देखने जाएंगे तो वो आपको नहीं मिलता क्योंकि वो दो तीन में लग जाते हैं वो पूरे process को करने में अभी दोस्तों इसके अलावा भी बहुत सारे जैसे तो विलर्स फोर विलर्स के time to time जो है CSD जो है अपना rate list अपडेट करती रहती है तो आप वो भी जो है website पर चेक कर सकते हैं जिससे कि आपको जो है खरीदने से पहले या indent करने से पहले आपको जो है प्राइस लिस्ट देखने के बाद से जो है अपनी कैंटीन में चेक कर सकते हैं और उसके बाद से उसके अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू फॉर वाचिंग देस